अगर आप अपने लिए, अपने लव्ड वंस के लिए एक्यूरेट प्रेडिक्शंस करना चाहते हैं और आपके मन में बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, बहुत सारे सवाल आ रहे हैं जिनके जवाब आपको नहीं मिल पा रहे हैं, watch my free training program जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 25 मार्च से लेकर 31 मार्च तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं और इस वीडियो में सभी साइंस के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो टारो रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए एरीज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है पेशेंस। और देखिए पेशेंस के लिटरल मीनिंग को देखें तो सब्र करने की बात करता है, थोड़ा सा धीरे धीरे आगे बढ़ने की बात करता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। या तो सिचुएशन सर्कमस्टांसेस ऐसे हैं जहाँ पे आपको ऐसा लग सकता है कि भाई वो डिज़ायर्ड आउटकम आपको नहीं मिल रहा है, वो जो एक रिजल्ट जो भी आप कर रहे हैं अपने प्रोफेशनल फ्रंट में उससे चाहते हैं वो आपको नहीं मिल रहा है। और उस सिनेरियो में ये कार्ड आपको मैसेज दे रहा है कि थोड़ा सा सब्र, थोड़ा सा धैर्य, थोड़ी सी पेशेंस रखने की ज़रूरत है। और कुछ एरीज के लिए हो सकता है कि आप बहुत स्लोली आगे बढ़ना चाह रहे हैं, आप इम्पल्सिव नहीं होना चाह रहे हैं, आप जल्दबाजी नहीं करना चाह रहे हैं, आप बहुत अच्छे से सोच समझ के चीज़ों को आगे बढ़ाना चाह रहे हैं। और देखिए ओवरऑल के लिए अगर हम देखें तो कुछ खास आपके प्रोफेशनल फ्रंट में होता हुआ नहीं दिख रहा है। थोड़ा सा फिर से मैं कहूँगी पेशेंस रखने की ज़रूरत है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए मोरालिटी का कार्ड है। सबसे पहली चीज़ मोरालिटी के लिटरल मीनिंग को देखें तो सही गलत के हिसाब से चीज़ों को करने की, चीज़ों को लेकर एक सोच रखने की बात करता है। और कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए भी स्पेसिफिकली इस वीक पर्सनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे आप थोड़े से लॉजिकल होते हुए दिख रहे हैं, थोड़े से माइंड से, थोड़ा सा नहीं मैं कहूँगी काफ़ी ज़्यादा माइंड से चीज़ों को डील कर रहे हैं। और कहीं you know moral values, ethical values ये आप लोगों के लिए काफ़ी अहम रहते हुए दिख रहे हैं। या फिर कोई फीमेल है आपकी लाइफ में पर्सनल फ्रंट में स्पेसिफिकली जिनकी ऐसी एनर्जीज हैं। और जब भी, भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ एरीज कि हमें ज़रूर सही गलत के हिसाब से चीज़ों को डील करना चाहिए, लेकिन कोई भी चीज़ चाहे जितनी भी अच्छी हो, जब वो ज़रूरत से ज़्यादा होती है तो हमें परेशान करती है।
और मैं हमेशा आपको कसाई और गाय की स्टोरी सुनाती हूँ। एक कसाई गाय के पीछे भाग रहा होता है, उसकी इंटेंशन उसको मारना होता है और गाय राइट तरफ मुड़ जाती है, कसाई देख नहीं पाता। सामने खड़े हुए इंसान से पूछता है गाय किस तरफ गई। उसे पता होता है कि गाय राइट मुड़ी है, वो कसाई को झूठ बोलता है कि गाय लेफ्ट की तरफ मुड़ी। अगर हम टेक्निकली देखें तो उस इंसान ने गलत कहा, झूठ बोला, झूठ बोलना पाप है, हमें बचपन से सिखाया जाता है, लेकिन यहाँ पर उसका झूठ गाय की जान बचाने के लिए था। तो ये झूठ झूठ नहीं है, ये you know सच है। इनफैक्ट मैं कहूँगी कि बहुत अच्छा वाला सच है। तो देखिए इसी तरीके से इस week don't be very hard on yourself. आप लॉजिकली चीज़ों को डील करें, बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन कहीं हार्ट और माइंड का बैलेंस ज़रूर रखें। अदरवाइज़ देखें तो देखिए दोनों ही फ्रंट्स में कुछ बहुत ग्रेट नहीं होता हुआ दिख रहा है, लेकिन कुछ ख़राब भी नहीं होता हुआ दिख रहा है। आप प्रोफेशनल फ्रंट में थोड़े से प्रैक्टिकल रियलिस्टिक हो रहे हैं, पर्सनल फ्रंट में आप बहुत you know <clears throat> logically चीज़ों को डील कर रहे हैं, जहाँ पे कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप ज़्यादा टेक्निकल वर्क कर रहे हैं, ज़्यादा you know इस तरीके का काम आपके पर्सनल फ्रंट में रह रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए बी स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है स्वीट रिजल्ट्स अवेट। तो देखिए हमने अभी देखा कि प्रोफेशनल फ्रंट में थोड़ा सब्र रखने की ज़रूरत है और पर्सनल फ्रंट में भी बहुत ज़्यादा राइट एंड रॉन्ग के हिसाब से चीज़ें हो रही हैं। और आपको इन जनरल की एनर्जीज़ का कार्ड कहता है कि बहुत ही मीठे मीठे प्यारे प्यारे अच्छे अच्छे रिजल्ट्स आपका इंतज़ार कर रहे हैं। तो इस वीक को आप ऐसे ही थोड़ा स्लोली थोड़ा ग्रेजुअली पास करें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए Virgo साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of beige, all shades of brown इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था Aries आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Taurus आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द ड्रीम। द ड्रीम के लिटरल मीनिंग को देखें तो इस वीक स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में या तो आप कोई ख्वाब देख रहे हैं या फिर पीछे आपका कोई ड्रीम था उसके ऊपर इस वीक आप फोकस कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा चीज़ों को विजुलाइज कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि आप एक इमेजिनरी वर्ल्ड में अपने प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड किसी चीज़ को लेकर रह रहे हैं और सारे ही सिनेरियो में कहीं एक प्रैक्टिकल रियलिस्टिक एटीट्यूड मिसिंग रहता हुआ दिख रहा है। और जब भी, भी एक कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि ख्वाब देखना बहुत अच्छी बात है, क्योंकि जब तक हम ख्वाब नहीं देखेंगे हमारे ख्वाब पूरे नहीं होंगे। लेकिन जब तक हम साथ ही साथ एक रियलिस्टिक प्रैक्टिकल एटीट्यूड नहीं रखेंगे तब तक उन ख्वाबों को हम रियलिटी में कन्वर्ट भी नहीं कर पाएंगे।
तो देखिए इसी चीज़ का इस वीक स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में आपने बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप काफ़ी इमोशनल सेंटिमेंटल हो रहे हैं और जब भी, भी हम अपने प्रोफेशनल फ्रंट में ऐसा एटीट्यूड रखते हैं, हम कहीं एक प्रोफेशनल एटीट्यूड खोते हैं जिसकी वजह से आगे चलकर बहुत इश्यूज होते हैं। तो देखिए प्रोफेशनल फ्रंट में दो चीज़ों का ख्याल रखना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो हार्ट और माइंड का बैलेंस रखें, प्रैक्टिकल रियलिस्टिक एटीट्यूड ज़रूर रखें और प्रोफेशनल एटीट्यूड ना खोएं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए प्रोजेक्शंस का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि पर्सनल फ्रंट के किसी एरिया में आप चीज़ों को क्लियरली नहीं देख पा रहे हैं। मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि जो भी आप देख रहे हैं वो कंप्लीट रियलिटी नहीं है, वो कंप्लीट सच नहीं है, उसके बियॉन्ड भी कुछ चीज़ें हैं जिनको आप नहीं देख पा रहे हैं। और यहाँ पे देखिए कुछ के लिए पॉजिटिव हो सकता है, कुछ के लिए नेगेटिव हो सकता है। यानी कि किसी चीज़ को अगर आप बहुत पॉजिटिव समझ रहे हैं तो वो उतनी पॉजिटिव नहीं है, किसी चीज़ को अगर आप नेगेटिव समझ रहे हैं तो वो नेगेटिव नहीं है। तो देखिए जब भी, भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि रियलिटी को कम्प्लीटली जानना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कोई भी बड़ा एक्शन, कोई भी बड़ा डिसीजन लेने से पहले। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए वेल स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है ट्रस्ट द ग्रेट मिस्ट्री। तो कहीं देखिए गाइडेंस का कार्ड पर्सनल फ्रंट की एनर्जीज के साथ थोड़ा सा कॉन्ट्रोडिक्ट कर रहा है। मैंने अभी आपको कहा कि पर्सनल फ्रंट में थोड़ा सा सच को, रियलिटी को और जानने की ज़रूरत है, या फिर हो सकता है कि आपको ऐसी फीलिंग हो रही है कि आप कंप्लीट सच नहीं जानते हैं, आप चीज़ों को लेकर डाउट कर रहे हैं, आप ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं और गाइडेंस का कार्ड आपको कह रहा है ट्रस्ट द ग्रेट मिस्ट्री। कितनी भी हम कोशिश कर लें, कुछ चीज़ें हैं जिनका सच, जिनकी रियलिटी हम नहीं जान सकते हैं और जब तक हम you know उनको जानने की कोशिश करते रहते हैं, हम खुद को परेशान करते हैं, हम फ्रस्ट्रेट होते हैं। और जब हम इस मिस्ट्री को एक्सेप्ट कर लेते हैं, देखिए life is a great mystery. हम डेथ के बाद कहाँ जाते हैं या फिर दूसरी दुनिया में क्या होता है, हमने कभी गॉड को नहीं देखा, हमने कितना गॉड के बारे में सुना है, सबने अपना अपना एक you know गॉड की इमेज बनाई है, लेकिन रियलिटी में किसी ने नहीं देखा गॉड को। तो यहाँ पे देखिए कुछ चीज़ें हैं मिस्ट्री जिनको हम नहीं जान सकते हैं और जितनी जल्दी हम उनको एक्सेप्ट करते हैं, हम ट्रस्ट करते हैं उस मिस्ट्री के ऊपर, उतनी ही जल्दी हम अपनी लाइफ को आसान करते हैं। तो कहीं you know इस तरीके का मैसेज आप लोगों के लिए इस वीक के लिए रहता हुआ दिख रहा है। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए द नाइन्थ हाउस का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए जेमिनीज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है लेजीनेस, और ये कार्ड बहुत ही क्लियरली कह रहा है कि इस वीक स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में आप थोड़े से लेज़ी होते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए, ये लेजीनेस वाली एनर्जी सब जेमिनीज के लिए डिफर करेंगी। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि पीछे आपने बहुत हार्ड वर्क किया, बहुत ज़्यादा आपने एफर्ट अपने गोल मकसद के लिए किया और इस वीक आपको ऐसा लग रहा है कि भाई थोड़ा सा तो चिल आउट करने की ज़रूरत है, थोड़ा सा तो फन मज़ा मस्ती करने की ज़रूरत है, रिलैक्स तरीके से चीज़ों को डील करने की ज़रूरत है। और कुछ के लिए हो सकता है कि ओवरऑल ही you know इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में कोई इवेंट चल रहा है, कोई फन मज़ा मस्ती चल रही है, उसमें इन्वॉल्व हो रहे हैं। होता है ना कभी-कभी वर्क फ्रंट में भी पार्टीज़ होती हैं या फिर जब क्लाइंट से भी मिलने जाते हैं तो हम रेस्टोरेंट में जाते हैं और ईटिंग ड्रिंकिंग मेरी मेकिंग भी साथ ही साथ होती है। तो कहीं ऐसी सी एनर्जीज़ कुछ के लिए रह सकती हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी लोग आपके लिए काम करते हैं, आपके साथ काम करते हैं, उनके साथ ईटिंग ड्रिंकिंग मेरी मेकिंग रह रही है। तो देखिए जो भी हो, कहीं इस वीक फन मज़ा मस्ती करते हुए दिख रहे हैं। ओवरऑल के लिए फिर से कहूँगी ईटिंग ड्रिंकिंग मेरी मेकिंग करते हुए दिख रहे हैं और बहुत एक लेजी चिल्ड आउट एक रिलैक्सिंग वाली एनर्जीज आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए इंटेंसिटी का कार्ड है। तो देखिए प्रोफेशनल फ्रंट की एनर्जी से एकदम से कंट्रास्ट आपके पर्सनल फ्रंट की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। अगर आप इस कार्ड को देख पा रहे हैं तो जो एक एब्स्ट्रैक्ट सी फिगर है वो एरो के फॉर्म में है। और एरो देखिए जब भी, भी हम किसी भी चीज़ के लिए साधते हैं, I don't know is the right word, मतलब जब भी, भी हम तीर कमान लगा रहे होते हैं तो अपने गोल अपने मकसद पे हमारा टोटल फोकस होना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और कहीं जब एरो जाता भी है तो बहुत स्पीड से जाता है और कुछ ऐसा ही पर्सनल फ्रंट में रह सकता है। जो भी आप चाहते हैं आप बहुत ज़्यादा उसको लेकर ऑब्सेसिव हो रहे हैं, पॉजेसिव हो रहे हैं, सारा आपका फोकस, सारी आपकी कॉन्सेंट्रेशन, सारी आपकी एनर्जी उसी गोल उसी मकसद पे रहती हुई दिख रही हैं जो पर्सनल फ्रंट में आप चाह रहे हैं। और कहीं आप बहुत स्पीड से एक्शन इनिशिएटिव्स भी इन्हीं चीज़ों के लिए लेते हुए दिख रहे हैं या फिर जो भी आपका गोल है, मकसद है, उसके लिए लेते हुए दिख रहे हैं। और जब भी, भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि आपको अगर इमीडिएट एक्शन लेने की ज़रूरत है, बहुत अच्छी बात है, ज़रूर लें, लेकिन थोड़ा सा ख्याल रखें आप इम्पल्सिव ना हो, जल्दबाजी ना करें एंड जोश में होश ना खोएं, क्योंकि अगर आपने ऐसा करा तो थोड़ा सा रेस्टलेस, थोड़ा सा एंग्शियस भी आप हो सकते हैं। और कहीं पर्सनल फ्रंट के लिए फिर से कहूँगी इंटेंसिटी का card, intense emotions, intense passion, over enthusiasm, over excitement की बात करता है, जो कि फिर से कहूँगी बहुत अच्छी बात है। लेकिन जब कोई भी चीज़ जितनी भी अच्छी हो ओवर हो जाती है तो हमें लॉन्ग रन में परेशान करती है। तो अपनी एनर्जीज़ में एक बैलेंस भी आप स्पेसिफिकली पर्सनल फ्रंट में इस वीक ज़रूर रखें।
एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए ऑटर स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है now you you are never alone. तो देखिए बहुत ही क्लियरली आपको आपके स्पिरिट गाइड्स मैसेज दे रहे हैं कि आप अकेले नहीं हैं। तो किसी भी रीज़न की वजह से एक अकेलापन आप महसूस कर रहे हैं या फिर आपको लग रहा है कि उतना सपोर्ट, उतना एक कोऑपरेशन आपको किसी भी खास इंसान से या अदरवाइज सर्कमस्टांसेस सिचुएशन में नहीं मिल रहा है, तो थोड़ा सा इस चीज़ को ज़रूर अपने माइंड में रखें कि जब लोगों का साथ नहीं मिल रहा होता है तो गॉड का साथ हमारे पास होता ही होता है। हमारे स्पिरिट गाइड्स, हमारे गाइडिंग एंजल्स हरदम ही हमारे साथ होते हैं और यही मैसेज आपके गाइडिंग एंजल्स आपको देना भी चाह रहे हैं। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए द टेंथ हाउस का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है माइंड। और अगर आप इस कार्ड को देख पा रहे हैं तो जो फिगर है उनके माइंड में से लिटरली धुएं निकल रहे हैं। अब देखिए इस कार्ड को देख के आपने बिल्कुल भी डरना नहीं है क्योंकि आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ इस वीक की रीडिंग है। और वीकली रीडिंग में कोई बहुत बड़ी चीज़ें नहीं होती हैं, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है। और दूसरी बात टैरो गाइडेंस के लिए होता है। तो इस रीडिंग से गाइडेंस लेके कैसे आने वाले हफ्ते को आप बेहतर कर सकते हैं, आपने उस पर फोकस करना है। तो सबसे पहली चीज़ देखिए यहाँ पे माइंड का कार्ड कहता है कि हो सकता है इस वीक आप हर चीज़ को लेकर बहुत एनालिटिकल हो रहे हैं, जजमेंटल हो रहे हैं, क्रिटिकल हो रहे हैं, आपको काफ़ी नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं। और देखिए अगर इस वीक आपने अपने हर थॉट पे ट्रस्ट किया, या फिर से मैं कहूँगी आप बहुत क्रिटिकल हुए, लॉजिकल तो होना ठीक बात होती है, लेकिन एनालिटिकल हुए जहाँ पर अगेन आप क्रिटिकल हो रहे हैं तो आपको आप अपने आप को बहुत परेशान करेंगे। तो थोड़ा सा इन्हीं चीज़ों को चेक करके करेक्ट करने की ज़रूरत है। अपने हर थॉट पे विश्वास ना करें और कोई भी चीज़ अगर एक्सटर्नल फ्रंट में आपके हिसाब से नहीं हो रही है तो आप उसको लेकर परेशान ना हो। यूनिवर्स पे कंप्लीट ट्रस्ट करें, यूनिवर्स पे कंप्लीट सरेंडर करते हुए अपना बेस्ट दें और बाकी आउटकम पे आप बहुत ज़्यादा फोकस ना करें। अगर ऐसी एनर्जीज में आप इस वीक रहे तो ये वीक आपका ठीक ठाक जाएगा, नहीं तो फिर आप काफ़ी परेशान हो सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए वी आर द वर्ल्ड का कार्ड है और यहाँ पे सबसे पहले ये कार्ड कहीं टुगेदरनेस की बात करता है, कहीं किसी चीज़ के सेलिब्रेट होने की बात करता है, कहीं बहुत ज़्यादा लोगों से कनेक्ट करने की, सोशल सर्कल भी बढ़ने की बात करता है। और ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन ओवरऑल के लिए this is a very very positive card. तो पर्सनल फ्रंट में चीज़ें पॉजिटिव रहती हुई दिख रही हैं और कहीं लोगों से कनेक्ट करने के पॉइंट ऑफ व्यू से, नेटवर्क सोशल सर्कल बढ़ने के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा चीज़ें पॉजिटिव रहती हुई दिख रही हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई गेट टुगेदर, सेलिब्रेशन, रीयूनियन इस वीक हो रहा है या फिर कोई ऐसा इवेंट सेलिब्रेशन आप प्लान कर रहे हैं। और दोनों ही सिनेरियो में फिर से मैं कहूँगी एक टुगेदरनेस लव्ड वंस के साथ, क्लोज वंस के साथ रहती हुई दिख रही है। जिस भी चीज़ पे फोकस कर रहे हैं, कहीं लॉन्ग टर्म प्लानिंग या फिर लॉन्ग टर्म से रिलेटेड आप ज़्यादा चीज़ों पे फोकस करते हुए या फिर प्लानिंग करते हुए दिख रहे हैं। और क्योंकि ये मनी का कार्ड है तो मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड भी कहीं you know चीज़ें ठीक ठाक रहती हुई दिख रही हैं या फिर ये भी एक फोकस एरिया रहता हुआ दिख रहा है। आप काफ़ी प्रैक्टिकल, काफ़ी रियलिस्टिक होकर चीज़ों को करते हुए दिख रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए बैट स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है अ रीबर्थ इज एश्योर्ड। तो किसी भी पर्सनल या प्रोफेशनल फ्रंट के एरिया में एंडिंग बिगनिंग भी इस वीक होती हुई दिख रही है। एक फ्रेश स्टार्ट, एक फ्रेश बिगनिंग किसी लाइफ के एरिया में या तो हो रही है या फिर आप लोगों के लिए गाइडेंस कार्ड की तरफ से रह सकता है। जो भी चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं, बॉदर कर रही हैं, आप उनको एंड करके एक नई बिगनिंग करें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए ट्वेल्थ हाउस का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लियोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है ट्रांसफॉर्मेशन। और ट्रांसफॉर्मेशन के लिटरल मीनिंग को देखें, एंडिंग बिगनिंग की बात करता है, चेंजेस की बात करता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है, ये चेंजेस, ये एंडिंग बिगनिंग सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए पॉजिटिव हो सकते हैं, कुछ के लिए नेगेटिव हो सकते हैं, लेकिन इतना मैं आपको ज़रूर कह सकती हूँ ये वीकली रीडिंग है तो बहुत बड़े चेंजेस, बहुत बड़ी एंडिंग बिगनिंग एक तो नहीं रहेगी। और दूसरी बात देखिए, एट टाइम्स जब चेंजेस हमारे हिसाब से नहीं हो रहे होते हैं, हमें लगता है ये बहुत नेगेटिव चेंजेस हो रहे हैं, लेकिन हमेशा ही ट्रांसफॉर्मेशन चेंजेस का आउटकम, रिजल्ट पॉजिटिव ही रहता है। तो जो भी चेंजेस हो रहे हैं उनके लिए एक एक्सेप्टेंस रखें। और दूसरी बात देखिए, कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि जो भी चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं, आपको बॉदर कर रही हैं, ये कार्ड आपको मैसेज दे रहा है कि जितनी जल्दी आप उनको एंड करके नए तरीके से चीज़ों को करेंगे, नई चीज़ें जो आपकी लाइफ में आने के लिए रेडी हैं, विलिंग हैं, उनको वेलकम करेंगे, उतनी जल्दी आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में चीज़ों को बेहतर करेंगे। तो इस चीज़ का ख्याल आप इस वीक ज़रूर रखें।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एडवेंचर का कार्ड है और इस कार्ड को अगर आप देख पा रहे हैं तो जो बच्चा है उसके पीछे अंधेरा है, सामने लाइट है। यहाँ पे बच्चा बेबी स्टेप्स को रिप्रेजेंट करता है और कहीं ओवरऑल इस कार्ड का मतलब यही है कि जो भी चीज़ पर्सनल फ्रंट में आपको बॉदर कर रही थी, परेशान कर रही थी, इस वीक धीरे धीरे उसमें से आप बाहर निकल रहे हैं और लाइट की तरफ यानी कि पॉजिटिव चीज़ की तरफ जा रहे हैं। अब फिर से कहूँगी ये जनरल रीडिंग है तो क्या सिचुएशन है, क्या सर्कमस्टांसेस हैं, ये सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन ब्रॉडर लेवल के लिए ये कार्ड कहीं एक पॉजिटिव एनर्जी आपकी लाइफ में आने की या फिर पॉजिटिव चीज़ें होने की या फिर आपकी तरफ से उनकी तरफ जाने की बात करता है। थोड़ा सा एडवेंचर का कार्ड ये भी कहता है कि हो सकता है आप कैलकुलेटेड रिस्क ले रहे हैं और साथ ही साथ सेफ सिक्योर होकर भी आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं। किसी तरीके का एक चैलेंज भी इस वीक रह सकता है, लेकिन जो भी हो आप कहीं पॉजिटिव चीज़ों की तरफ बढ़ते हुए दिख रहे हैं। तो ऑल इन ऑल ये कार्ड कहीं you know एक पॉजिटिविटी इस वीक होने की बात करता है या फिर पॉजिटिव चीज़ों के होने की बात करता है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए टर्की स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है give with grace and gratitude. तो जो भी करें बहुत ग्रेसफुली करें और साथ ही साथ जो भी चीज़ हो रही है उसके लिए ग्रैटिट्यूड भी करते रहें। वैसे तो देखिए हमें हमेशा ही ऐसी एनर्जीज में रहना चाहिए, क्योंकि कितनी बारी हम किसी चीज़ के लिए परेशान हो रहे होते हैं, हम इतना उस चीज़ पे फोकस कर रहे होते हैं कि इतनी सारी पॉजिटिव चीज़ें जो हमारी लाइफ में हो रही होती हैं हम उन पे अटेंशन नहीं दे रहे होते हैं। इन द प्रोसेस कहीं हम एक नेगेटिव एनर्जी क्रिएट कर रहे होते हैं। तो देखिए हमेशा ही एक एटीट्यूड ऑफ ग्रैटिट्यूड वाली एनर्जी में रहना चाहिए। बट इस वीक आप लोगों के लिए खास मैसेज है तो इस चीज़ का ख्याल आप ज़रूर रखें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए जुपिटर ग्रह का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए वर्गोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है इनर वॉइस। और सबसे पहली चीज़ ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में आप बहुत जोश के साथ, बहुत एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट के साथ एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि आप एक बैक सीट लेते हुए दिख रहे हैं, चीज़ों से विड्रॉ करते हुए दिख रहे हैं। सब वर्गोज के लिए डिफरेंट रीजंस होंगे इन्हीं एनर्जीज़ के लिए, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप अच्छे से चीज़ों को समझना चाह रहे हैं आगे बढ़ने से पहले। कुछ के लिए हो सकता है कि थोड़ा सा एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट मिसिंग रह रहा है, मोटिवेशन मिसिंग रह रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप थोड़ा सा चिल्ड आउट करके चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। तो देखिए रीज़न सबके लिए डिफर करेंगे, लेकिन कहीं बहुत एक्टिवली आप चीज़ों में ओवरऑल पार्टिसिपेट नहीं करते हुए दिख रहे हैं। और दूसरी चीज़ फॉर श्योर ये कार्ड कहता है कि आप बहुत विजडम के साथ, बहुत समझदारी के साथ चीज़ों को करना चाह रहे हैं। तो ऑल इन ऑल देखिए कुछ भी नेगेटिव इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में नहीं होता हुआ दिख रहा है, लेकिन कहीं कुछ बहुत एक्साइटिंग, बहुत ग्रेट भी नहीं रहता हुआ दिख रहा है। न्यूट्रल सी एनर्जीज इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही हैं और जो भी हो रहा है कहीं डीपर लेवल के लिए एक सेटिस्फेक्शन, एक कंटेंटमेंट भी रहती हुई दिख रही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए पॉलिटिक्स का कार्ड है और जब भी, भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि आप कॉशियस रहें, कॉन्शियस रहें, चीज़ों को लेकर अवेयर हों, क्योंकि देखिए इस वीक अगर आपने ब्लाइंड ट्रस्ट जो भी लोग आपके आसपास हैं उन पे करा या फिर किसी भी सिचुएशन, किसी भी सर्कमस्टांसेस पे करा तो आप परेशान हो सकते हैं, क्योंकि पॉलिटिक्स यहाँ पे चीटिंग की बात करता है। अब देखिए डरिएगा नहीं, क्योंकि ये आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है। लाइफ है तो लाइफ में छोटी-मोटी चीज़ें रहती ही हैं। हो सकता है कि कोई इंसान आपको थोड़ा सा मैनिपुलेट कर रहा है, डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील कर रहा है आपके साथ, और कुछ के लिए हो सकता है कि वर्गोज आपकी ही ऐसी एनर्जीज हैं जहाँ पे आप किसी चीज़ को छुपा रहे हैं, एक ट्रांसपेरेंसी नहीं मेंटेन कर रहे हैं, या फिर सिचुएशन सर्कमस्टेंसेज ऐसे हैं कि आपको मैनिपुलेट करके चीज़ों को डील करना पड़ रहा है। तो देखिए जो भी हो, जब भी, भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि अगर आप बहुत मैनिपुलेटिव हो रहे हैं तो थोड़ी सी अपनी चेकिंग कर लें कि बैक, बैक एंड पे आपके इंटेंशंस, आपके मोटिव्स तो ठीक हैं, और अगर ऐसा है तो कोई बात नहीं, ये दुनिया है, कभी-कभी सिंप्लिसिटी के साथ चीज़ें नहीं चलती हैं, हमें थोड़ा सा पॉजिटिव वे में चीज़ों को मैनिपुलेट करना पड़ता है। इसी तरीके से देखिए जो भी लोग आपके आसपास हैं, आपके लव्ड वंस, आपके क्लोज वंस, आप उनकी भी चेकिंग कर लें कि वो मैनिपुलेट कर रहे हैं, कोई बात नहीं जब तक कि उनके इंटेंशंस, उनके मोटिव्स ठीक हैं, लेकिन आपको थोड़ा सा भी उनके इंटेंशंस, उनके मोटिव्स पे डाउट हो तो ज़रूर आप you know aware रहें, कॉशियस रहें, कॉन्शियस रहें। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए पैरेट स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है वॉच योर वर्ड्स। तो इस वीक अपने कम्युनिकेशन का खास ख्याल रखें। और यहाँ पे देखिए कम्युनिकेशन दूसरों से ही नहीं होता है, एंडलेस एक कम्युनिकेशन, सेल्फ टॉक हमारी खुद के साथ भी चलती रहती है। और यहाँ पर देखिए मैं आपको कहूँगी कि इस वीक आप लोगों के साथ तो जो भी बातचीत कर रहे हैं, आप क्या शब्द यूज़ कर रहे हैं, उनको लेकर कॉन्शियस रहें, लेकिन अगेन अपने साथ जो आपकी कम्युनिकेशन चल रही है, सेल्फ टॉक चल रही है, उसको लेकर भी बहुत अवेयर रहें, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम ये जो सेल्फ टॉक हमारे माइंड में नेगेटिव चलती रहती है, हम खुद को लेकर या फिर किसी भी सिचुएशन को लेकर, किसी भी इंसान को लेकर ओवर क्रिटिकल, ओवर जजमेंटल हो जाते हैं, हम कहीं ना कहीं अपना नुकसान कर रहे होते हैं। तो इस चीज़ का भी ख्याल ज़रूर रखें।
एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए पाइसेस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से जो भी समुद्र के रंग होते हैं, सी ग्रीन, सी ब्लू, आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था वो गोल्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लिब्राज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है अंडरस्टैंडिंग, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आप चीज़ों को अच्छे से समझना चाह रहे हैं आगे बढ़ने से पहले, यानी कि इस वीक आप इम्पल्सिव नहीं होना चाह रहे हैं, जल्दबाजी नहीं करना चाह रहे हैं, किसी लेवल पे किसी तरीके से खुद को होल्ड बैक कर रहे हैं। कुछ के लिए कोई खास चीज़ हो सकती है, कुछ के लिए ओवरऑल आपकी ऐसी एनर्जीज हो सकती हैं जहाँ पे फिर से मैं कहूँगी चीज़ों को अच्छे से अंडरस्टैंड करना चाह रहे हैं, हंड्रेड परसेंट श्योर होना चाह रहे हैं आगे बढ़ने से पहले। और देखिए एट टाइम्स ये रिक्वायर्ड भी होता है, तो मैं यही कहूँगी कि आप सही डायरेक्शन में हैं, थोड़े से इमोशनल, थोड़े से सेंटिमेंटल भी आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में चीज़ों को लेकर होते हुए दिख रहे हैं। तो देखिए this is a neutral card, कुछ भी बहुत ग्रेट नहीं हो रहा है लेकिन कुछ भी खराब नहीं हो रहा है। कहीं ये कार्ड आपकी एनर्जीज के बारे में ज़्यादा बात कर रहा है, क्या आपका एटीट्यूड, क्या आपका बिहेवियर रहता हुआ दिख रहा है। और जो भी लोग काफ़ी इम्पल्सिव हो रहे हैं चीज़ों को लेकर, उस हिसाब से ये कार्ड आपको मैसेज दे रहा है कि अच्छे से चीज़ों को समझें, उसके बाद ही एक्शन इनिशिएटिव्स लें, बिल्कुल भी इम्पल्सिव ना हो, बिल्कुल भी जल्दबाजी ना करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए पॉसिबिलिटीज़ का कार्ड है। और सबसे पहली चीज़ ये कार्ड कहता है कि इस वीक जो भी आप पर्सनल फ्रंट में कर रहे हैं, आप कहीं उन चीज़ों को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड क्या पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं, क्या सिनेरियोज हो सकते हैं, उनको कंसिडर करते हुए दिख रहे हैं, उनके बारे में सोचते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी चीज़ से खुद को डिस्टेंस कर रहे हैं, इन्हीं पॉसिबिलिटीज़ को और ज़्यादा समझने के लिए आपके क्या-क्या ऑप्शंस हैं, आपके पास क्या-क्या चॉइसेस हैं, उनके बारे में सोचने के लिए। और देखिए इस कार्ड में ईगल है, ईगल कहीं पावर पोजीशन अथॉरिटी की भी बात करती है, तो ये पावर पोजीशन अथॉरिटी या तो आप चाह रहे हैं या फिर आपको मिल रही है। और ईगल कहीं फार साइटेड एनर्जीज की भी बात करती है, तो कहीं दूर अंदेशी से आप चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं या फिर फ्यूचर के बारे में आप ज़्यादा सोचते हुए दिख रहे हैं, लॉन्ग टर्म गोल्स आप ज़्यादा बनाना चाह रहे हैं या फिर लॉन्ग टर्म गोल्स पे आप ज़्यादा फोकस करते हुए दिख रहे हैं। तो देखिए पर्सनल फ्रंट के लिए काफ़ी ही एक पॉजिटिव एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, क्योंकि ईगल कहीं कॉन्फिडेंस को भी रिप्रेजेंट करती है, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया पावर पोजीशन अथॉरिटी की भी बात करती है। तो देखिए कहीं आप एक आगे बढ़ने पे जो भी आपके पर्सनल फ्रंट में चल रहा है उस पे फोकस करते हुए दिख रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड एक प्लानिंग आपके मन में रह सकती है, एक सोच आपके मन में रह सकती है और बहुत ही कॉन्फिडेंटली, बहुत ही असर्टिवली उसी से रिलेटेड आप एक्शन इनिशिएटिव्स भी लेते हुए दिख रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए रैबिट स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है now is a lucky time. तो देखिए रैबिट कहीं फर्टिलिटी को रिप्रेजेंट करता है और फर्टिलिटी मीन्स जो भी आप चीज़ बोएंगे या फिर जो भी आप करेंगे उसका आपको एक पॉजिटिव आउटकम, एक पॉजिटिव रिजल्ट मिलेगा। और इसी वजह से ये कार्ड आपको कहता है कि अभी जो समय है ये लकी समय है, ये लकी टाइम है और इसको आप वेस्ट ना करें खाम खा चीज़ों के बारे में सोचने के लिए। और देखिए इस हिसाब से देखें तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए अंडरस्टैंडिंग का कार्ड कहता है चीज़ों को अगर आप समझना चाह रहे हैं ज़रूर समझें, हमें ऐसी एनर्जीज में रहना चाहिए, लेकिन बहुत ज़्यादा समय आप चीज़ों के समझने में ना लगा दें, साथ ही साथ आप एक्शन भी ज़रूर लें, क्योंकि ये वीक आप लोगों के लिए या फिर अभी जो समय है आपके पास ये बहुत लकी है, बहुत फर्टाइल है। इस टाइम पे जो भी आप सोचा समझा एक्शन इनिशिएटिव लेंगे आपको डेफिनेटली एक पॉजिटिव रिजल्ट आगे चल के मिलेगा। एंड एस्ट्रोलॉजी से इलेवेंथ हाउस का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि ब्लू, इंडिगो या फिर इसी से रिलेटेड जो भी कलर्स हैं आप लोगों के लिए इस वीक लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है एग्जॉशन और ये कार्ड के लिटरल मीनिंग को देखें तो कहीं थकावट की बात करता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में महसूस करते हुए दिख रहे हैं। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सब स्कॉर्पियोज के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आपके वर्क फ्रंट पे बहुत ज़्यादा प्रेशर है, बहुत ज़्यादा काम हो रहा है और इसलिए आप थक रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप खुद से ही जितना कर सकते हैं उससे ज़्यादा कर रहे हैं और अगर ऐसा है तो मैं यही कहूँगी कि थोड़ा अपने आप को चेक करके ज़रूर करेक्ट करें, क्योंकि उस टाइम हमें नहीं पता लगता है, फिर बाद में हमारी फिज़िकल बॉडी पे इम्पैक्ट आता है और हम बहुत परेशान होते हैं। और दूसरा मतलब इस कार्ड का है किसी गोल, किसी मकसद को लेकर हो सकता है कि आप बहुत टाइम से बहुत एफर्ट कर रहे हैं और आपको वो एक डिज़ायर्ड आउटकम, आपको वो एक डिज़ायर्ड रिजल्ट नहीं मिल रहा है और इस वीक आपको ऐसा लग रहा है कि बस अब थक गए, अब और हिम्मत नहीं है, अब और एफर्ट करने का मन नहीं है, तो किसी लेवल पे आप गिव अप करते हुए दिख रहे हैं। और अगर ऐसा आप पाएँ तो देखिए ये कार्ड का मतलब यही होता है कि आप अपने मंजिल, अपने मकसद के बहुत करीब हैं, क्योंकि ये नाइन नंबर का कार्ड है और इस टाइम पे आपको बिल्कुल भी गिव अप नहीं करना चाहिए। एक फाइनल एफर्ट, एक फाइनल कोशिश करने की ज़रूरत है। अगर ऐसा करेंगे तो डेफिनेटली अपनी मंजिल, अपने मकसद को पा लेंगे। तो फिर से मैं कहूँगी कि इस पॉइंट ऑफ टाइम पे आपने गिव अप नहीं करना है, आपने फाइनल एफर्ट ज़रूर देना है अगर आप अपने मंजिल, अपने मकसद को पाना चाहते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए गाइडेंस का कार्ड है और लिटरल मीनिंग देखें तो किसी से काउंसलिंग, गाइडेंस, एडवाइस या तो आप ले रहे हैं या फिर आपको लेने की ज़रूरत है। और कितनी बारी होता है ना कि हम थोड़े से रिलक्टेंट होते हैं, हमें लगता है पता नहीं सामने वाला मना ना कर दे हमें एडवाइस देने से, या फिर हम इस चीज़ को एक्सेप्ट ही नहीं करते हैं कि हमें भी एडवाइस और गाइडेंस की ज़रूरत है। अगर ऐसा पाएँ तो ज़रूर आप जिन भी अपने लव्ड वन को या अदरवाइज़ भी जिस इंसान को ट्रस्ट करते हैं उनसे डिस्कस कर लें, उनसे सलाह ले लें, उनसे एडवाइस ले लें। और देखिए दूसरा मतलब इस कार्ड का होता है कि इस वीक हो सकता है कि आप डिस्कशंस कर रहे हैं अपने लव्ड वंस, अपने क्लोज वन से, और कहीं you know जो भी डिस्कशंस हो रहे हैं उनका एक बहुत कॉन्क्रीट रीज़न रहता हुआ दिख रहा है, कॉन्क्रीट लेवल पे डिस्कशंस, बातचीत होती हुई दिख रही है। इस वीक जिन भी अपने लव्ड वन से या फिर अदरवाइज भी लोगों से आप कनेक्ट कर रहे हैं, कहीं फन, मज़ा, मस्ती रीज़न नहीं रहता हुआ दिख रहा है। कोई एक ठोस रीज़न, कोई एक ठोस कारण you know discussions और इंटरैक्शंस का रहता हुआ दिख रहा है। थोड़े प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होते हुए दिख रहे हैं। मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों पे फोकस है या फिर मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ें, मनी, पैसे से रिलेटेड किसी लेवल पे गेन फ़ायदा आपको हो रहा है, या फिर जो भी आप इस वीक कर रहे हैं आपको ऐसे लग सकता है कि अब you know एक गेन, एक फ़ायदा आपको हो जाएगा। और ये गेन फ़ायदा फिर से मैं कहूँगी मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड, मनी, पैसे से रिलेटेड ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए सैंड पाइपर स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है बी प्लेफुल। बहुत ही क्लियर मैसेज है, बहुत ज़्यादा चीज़ों को सीरियसली ना लें। और देखिए ज़्यादा मुझे ये कार्ड का मैसेज आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि प्रोफेशनल फ्रंट में एक थकावट आप महसूस कर रहे हैं। हो सकता है कि जो भी आउटकम रिजल्ट आपको नहीं मिल रहा है उसको लेकर आप मायूस हो रहे हैं और आपको गाइडेंस का कार्ड यही मैसेज दे रहा है कि बहुत लाइटली, बहुत एक प्लेफुल अंदाज में आप चीज़ों को डील करें और अगर ऐसा करेंगे इस वीक की एनर्जीज़ को बेहतर करेंगे, अपने गोल, अपने मकसद को भी आप अचीव कर पाएंगे। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए द सेवेंथ हाउस का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल ब्राइट कलर्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए Sagittarius आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है स्ट्रेस। और देखिए ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में किसी खास चीज़ को लेकर या फिर ओवरऑल एक स्ट्रेस, टेंशन, एंजाइटी आप महसूस कर सकते हैं। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, सब Sagittarius के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन कार्ड के हिसाब से देखें हो सकता है कि आप एक से ज़्यादा काम कर रहे हैं और कहीं आप उनको मैनेज नहीं कर पा रहे हैं या मैनेज करने में डिफ़िकल्टी हो रही है जिसकी वजह से स्ट्रेस क्रिएट हो रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं उनकी तरफ से उतना कोऑपरेशन आपको नहीं मिल रहा है, उतनी एक सपोर्टिव एनर्जीज नहीं है। कुछ के लिए हो सकता है कि कहीं आपको ऐसा महसूस हो रहा है कि आप एक पॉजिटिव आउटकम, एक पॉजिटिव रिजल्ट नहीं पा पाएंगे जो भी काम आप कर रहे हैं। तो देखिए जो भी सिनेरियो रहे, जो भी सिचुएशन रहे, जब तक आप प्रॉब्लम पे फोकस करेंगे या फिर जो भी एक्सटर्नल फ्रंट में हो रहा है उसको अपने माइंड में बहुत बड़ा बना के उस पर एनर्जी देते रहेंगे, आप परेशान ही होंगे। और जैसे ही आप अपनी एनर्जीज में एक शिफ्ट लाएंगे, जो भी चीज़ आपको बॉदर कर रही है उसका क्या हल है, उसका क्या सल्यूशन है, आप उस पर फोकस करेंगे, आप उसका हल जान पाएंगे, उसको सॉल्व करेंगे, चीज़ों को भी बेहतर करेंगे। एंड देखिए स्ट्रेस के कार्ड को देखकर आप परेशान ना हो, क्योंकि अगर आप परेशान होंगे तो आप अपनी परेशानी को ही बढ़ा रहे हैं। वीकली रीडिंग में बहुत बड़े मसले नहीं होते हैं, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है। और जैसे कि अभी मैंने आपको बताया, जो भी सिचुएशन हो, जब तक हम प्रॉब्लम पे फोकस करते रहते हैं हम अपनी प्रॉब्लम को बढ़ाते हैं। फिर से कहूँगी, जैसे ही हम सोल्यूशन हल पे फोकस करते हैं हमारी आधी से ज़्यादा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, क्योंकि सोल्यूशन पे फोकस करेंगे तो सोल्यूशन मिलेगा, चीज़ें सॉल्व होंगी और आप चीज़ों को बेहतर कर पाएंगे। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टर्निंग इन का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि बहुत एंथुजियास्टिकली या फिर बहुत एक्टिवली आप किसी भी चीज़ में खुद को नहीं इन्वॉल्व कर रहे हैं, नहीं पार्टिसिपेट कर रहे हैं, एक बैक सीट लेते हुए दिख रहे हैं, थोड़ा सा चीज़ों से विड्रॉ करते हुए दिख रहे हैं। अगेन रीज़न सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी लोग आपके आसपास हैं, आपके लव्ड वंस, क्लोज वंस, वो बहुत ज़्यादा आपको नैग कर रहे हैं, क्रिटिकल हो रहे हैं, जजमेंटल हो रहे हैं, या ओवर आपको एडवाइस दे रहे हैं, ओवर आपको काउंसल कर रहे हैं और आपको लग रहा है बस बहुत हो गया, मुझे किसी की बात नहीं सुननी। कुछ के लिए हो सकता है कि आपके ही थॉट्स हैं, आपका ही बिलीफ सिस्टम है जो आपको बहुत बॉदर कर रहा है और आपको लग रहा है बस बहुत हो गया, you know, आप थोड़ा सा हर चीज़ से या फिर किसी खास चीज़ से, खास इंसान से अपने आप को डिस्टेंस करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं, इंट्रोस्पेक्टिव मोड में या फिर एनर्जीज में रहना चाह रहे हैं या फिर रह रहे हैं। और अगर ऐसा है Sagittarius, मैं आपको यही कहूँगी कि कभी-कभी ये एनर्जीज रिक्वायर्ड होती हैं जहाँ पर हम खुद के साथ बैठें, हम खुद को एनालाइज करें, लेकिन थोड़ा सा ख्याल रखें कि आप नेगेटिव वे में इन द प्रोसेस क्रिटिकल ना हो, जजमेंटल ना हो। जब तक एक पॉजिटिव सेल्फ टॉक है, पॉजिटिव एनालिसिस है, पॉजिटिव तरीके से हम खुद के साथ बैठ रहे हैं, तब तक ये एनर्जीज़ हमें पॉजिटिव रिजल्ट देती हैं और बहुत बेहतर भी होता है। लेकिन जैसे ही हम टू मच इन एनर्जीज़ में चले जाते हैं, या मैं कहूँगी टू डीप इन एनर्जीज़ में चले जाते हैं, नेगेटिव तरीके से चीज़ों को एनालाइज करना शुरू कर देते हैं, हम खुद को परेशान करते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल आप अपने पर्सनल फ्रंट में ज़रूर रखें। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए डियर स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है ब्रिंग अ जेंटल टच। तो देखिए, जो मैंने अभी आपको कहा, कहीं गाइडेंस का कार्ड भी वही मैसेज आपको दे रहा है, don't be very hard on yourself. क्योंकि देखिए प्रोफेशनल फ्रंट में स्ट्रेस का कार्ड है, पर्सनल फ्रंट में टर्निंग इन का कार्ड है, यानी कि आप थोड़ा सा चीज़ों से विड्रॉ कर रहे हैं, एक एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट मिसिंग दिख रहा है। ऐसे में अगर आप खुद को लेकर बहुत हार्ड हुए या फिर अपने किसी लव्ड वन को लेकर बहुत हार्ड हुए तो आप अपनी परेशानियों को बढ़ाएंगे। थोड़ा सा you know light and easy अपने आप को रखें, एक जेंटल तरीके से चीज़ों को डील करें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए द मून का कार्ड है, इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था Sagittarius आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैप्रिकॉर्न्स आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सॉरो, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में किसी खास चीज़ को लेकर या फिर ओवरऑल ही आप थोड़े उदास, थोड़े मायूस, थोड़े परेशान रह सकते हैं। अब इस चीज़ को सुन के बिल्कुल भी आपने परेशान नहीं होना है, क्योंकि ऐसा करेंगे तो जो भी चीज़ आपको बॉदर कर रही है आप उस नेगेटिव एनर्जी को और ज़्यादा बढ़ाएंगे। अब देखिए यहाँ पे सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन एक बहुत बड़ा रीज़न हमारी लाइफ में परेशानी का, मायूसी का होता है नेगेटिव सेल्फ टॉक। क्योंकि जो भी चीज़ हमारी लाइफ में एक्सटर्नल फ्रंट पे हो रही होती है उसको हम अपने माइंड में इतना बड़ा बनाते हैं, उसी से रिलेटेड इतनी ज़्यादा नेगेटिव सेल्फ टॉक करते हैं कि वो परेशानी अगर 20% है तो 60% हो जाती है, 50% हो जाती है, अगर 50% है तो 80-90% हो जाती है। तो देखिए इस वीक आपने बहुत बहुत ख्याल रखना है कि जो भी चीज़ एक्सटर्नल फ्रंट में आपके हिसाब से नहीं चल रही है या फिर छोटे-मोटे इश्यूज और मसले भी हैं, आपने उसको लेकर अपने माइंड में नेगेटिव सेल्फ टॉक नहीं करनी है, आपने उसको अपने मन में बहुत बड़ा नहीं बनाना है।
ऐसा करेंगे इस वीक की एनर्जीज़ को बेहतर करेंगे, और अगर ऐसा नहीं किया तो थोड़े से परेशान, थोड़े से मायूस हो सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टोटलिटी का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि जो भी आप पर्सनल फ्रंट में इस वीक कर रहे हैं, बहुत कॉशियस हो रहे हैं, बहुत कॉन्शियस हो रहे हैं। आपको ऐसे लग सकता है कि कहीं थोड़ी सी भी आपसे गलती ना हो जाए, कहीं थोड़ा सा भी आप चूक ना जाएं, और बहुत ज़्यादा फिर से मैं कहूँगी अवेयरनेस के साथ, एक कॉशियस कॉन्शियस एनर्जीज़ के साथ आप चीज़ों को करते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि टोटल इन्वॉल्वमेंट एक पर्टिकुलर चीज़ को लेकर आप कर रहे हैं। एंड कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत ज़्यादा एक कॉम्पिटिटिव स्पिरिट आपकी तरफ से रह रही है। तो देखिए जो भी आप कर रहे हैं डीपर लेवल के लिए आपकी एनर्जीज यही हैं, कहीं हम चूक ना जाएं। तो देखिए आप बहुत फोकस कंसंट्रेशन के साथ चीज़ों को करें, बहुत अच्छी बात है। लेकिन जब हम too much you know cautious और कॉन्शियस वाली एनर्जीज में हो जाते हैं, हम एक स्ट्रेस क्रिएट करते हैं और फिर हमसे गलती हो ही जाती है, क्योंकि हम फोकस गलती पे ही कर रहे हैं कि कहीं कोई गलती ना हो जाए, कहीं चूक ना जाए, कहीं you know ये चीज़ ये ना हो कि हम मिस कर दें। और जब हम ऐसी एनर्जीज पे फोकस कर रहे होते हैं, वही हम अट्रैक्ट भी कर लेते हैं। तो फिर से कहूँगी, फोकस कंसंट्रेशन के साथ चीज़ों को करें, लेकिन इन द प्रोसेस बहुत खोने का डर ना रखें या फिर मिस आउट होने का डर ना रखें। एक बहुत कॉन्फिडेंस के साथ या फिर सरेंडर मोड में चीज़ों को करें कि जो भी बेस्ट होगा वही आपको मिलेगा। आपने सिर्फ अपना कर्म करना है, अपना हंड्रेड परसेंट देना है। ऐसा करेंगे तो इस वीक की एनर्जीज़ को बेहतर करेंगे, और नहीं करेंगे तो देखिए बिना रीज़न के आप परेशान हो सकते हैं, उसका कोई मेजर कारण नहीं रहेगा। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए मॉथ स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है सरेंडर नाउ। तो देखिए जो चीज़ मैंने अभी आपको कही वही गाइडेंस का कार्ड भी आपको मैसेज दे रहा है कि प्रोफेशनल फ्रंट हो या पर्सनल फ्रंट हो, दोनों ही फ्रंट्स में आप सरेंडर मोड में रहें। अगेन अपना कर्म करें, लेकिन फल की बहुत ज़्यादा इच्छा ना रखें या फिर बहुत फल से एक्सपेक्टेशन ना रखें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए सैटर्न ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue indigo आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।